नमस्कार दोस्तों स्वागताफ का फार्मिंग हेल्प चनल में एक और नई वीडियो के सथ आज हम पहुंचे ट्रेक्टर मार्किट पते बाद हर्याना में यानि कि यह जो मार्किट है हर संडे को लगती है और सामने आप देख रहे हैं सवराज 864 एक्षं दो हजार तीन मोड सब्सक्राइब की तरफ है जो 2011 मोडल है साइद यह आप यहां से देख लीजिए सब्सक्राइब से नजर नहीं आ रहा है अच्छे से साइड वी आप इसका राइट साइड इस देख रहे हैं और च्यार लाख 20,000 साइड इस पर कीमत की गई है और यह आप इसका लैप्ट साइड से वीव देख लीजिए तीन स्लेंडर में ट्रेक्टर आता है यह प्लैक्फर्म का व्यू आप इसका देख सकते हैं गी और रियर टायर की जो कंडिशन है चोदन उठाइब इसके रियर टायर बिल्कुल ओक्के हैं इसके बाद आता सोनली का बी आई 753 सिक अंदर सीरीज में दो हजारा मोडल पांच लाख पैंतिस जार इसकी किमत सामने साप इसका यह व्यू देख सकते हैं कि साइड व्यू के दिए हम बात करें तो लैप साइड इसे भी आप इसका एक व्यू देख लीजिए चार स्लेंडर में आता है यह ट्रेक्टर प्रेंट टायर की पे जो कंडिशन और यह इसकी प्रंट टायर के यह भी एकदम पर इसके बिल्कुल नहीं वाली के प्र कूर्श sesके जो बहुत प्रेयर टायर इन्हें के कि यह देख सकते हैं सोड़ा नो क्सक्राइब में रियर टायर है यह आप देख लीजИ एक दम अच्छी कंडिशन के साथ में और प्लाटफों का व्यू भी एक दम ओके हैं और इससे आगे हम बढ़ते हैं तो आगे हमको फार्म ट्रेक चैंपिन देखने को मिलता है जो दो हुजार ठारा मोडल है च्यार लाख दस जार इस पर कीमत की गई है सामने साप इसकी जो और यदि हम रियर टायर की बात करें तो 1326 किसमें रियर टायर है बिल्कुल नजदीक से भी आप इसकी कंडिशन देख दीजिए ब्लाटफों का व्यू भी आप इसका देख सकते हैं और इसके बाद आता ACV BI 450 राइट साइड से व्यू सामने से यदि हम आते तो हर्याना नमर ट्रेक्टर है ये 2013 मोडल है और 2,45,000 इस पर कीमत की गई है और ये लैप्ट साइड से भी व्यू आप इसका चेक कर सकते हैं फ्रेंट टायर की तरफ यदि हम बढ़ते तो फ्रेंट टायर की भी आप कंडिशन देख सकते छे सोडांगे हैं 25 के आसपास मान लेजी और रियर टायर की जो कंडिशन है ये भी 30 के आसपास 14.23 के इसमें रियर टायर है 30 परतिशत के आसपास रियर टायर की कंडिशन और ये प्लैटफॉम का व्यू आप देख दीजी इसका अब बढ़ते हैं आगे की तरफ आगे एक और फरंट्रेक चैंपियन देखने को मिलता है 2008 मोडल है और 280,000 इस पर किमत की गई है राइट साइड से आप इसका व्यू देख सकते हैं 49 SP की कैटेगरी में है 49 SP में है सामने से आप इसका व्यू देख सकते हैं और ये देख लिजी आप इसका लैप्ट साइड से व्यू ये आप इसके फ्रंट टायर की व्यू कंडिशन है वह चेक कर लिजी और रिर टायर की जो कंडिशन है काफी अच्छी है ये आप देख सकते हैं पलैटिपूम का व्यू इसके साथ आप देख लिजी और इसके बाद आते है जोंडियर क्या उन जीरो तीन नेस पर सामने से दी व्यू की बात करें तो आप एक सामने से इसकी एक जलग या एक व्यू देख सकते हैं 2005 मोडल है 2,65,000 इस पर किमत की गई है जो नेगोशियेशन होती है और साइड से व्यू कि यदि हम बात करें तो आप साइड से भी राजस्थान नंबर क्रेक्टर है और आप साइड से भी इसका एक व्यू देख लिजिए लैप साइड की तरफ से है और छे सोड़ों के इसमें फ्रंट आयर दिये गए है वह आप यहां से चेकर लिजी बिलकु अब बढ़ते हैं आगे की तरफ आगे फिर आपको एक और फार्म ट्रैक देखने को मिलेगा फार्म ट्रैक सैट की अदि हम बात करें तो सबसे पहले आप इसका राइट स्वाइड से व्यू देख लिजिए तीन स्लैंडर में ट्रेक्टर है और रेटर मोडल की यदि हम बात करें तो 2007 मोडल ये ट्रैक्टर है इसके जो रिये टायर की किंडिशन आप चैक कर लिजी पलाइट्फूम का व्यू आप देख सकते हैं सामने से व्यू की हम बात करते हैं तो आप सामने से भी इसका एक जलक देख सकते हैं इसका एक व्यू देख सकते हैं ये साइड व्यू आप लैट्ट साइड से देख लिजी और ये पलाइट्फूम का इसका व्यू इस साइड से देख सकते हैं सामने से आप इसका एक व्यू देख लिजी साइड व्यू की हम बात करता आप इस साइड से भी इसका व्यू देख सकते हैं और रियर टायर की जो कंडिशन हुए लगबग 40% से थोड़ी डाउन है 40% से कम हर्म ट्रेक्स चैंपियन की हम बात करते हैं सामने यह 2011 मोडल है और 2,55,000 इस पर किमत की गई है सामने साप इसका व्यू देख लिजीए साइड 11 मोडल ही है अच्छे से नजर नहीं आ रहा और साइड व्यू आप देख सकते हैं इसका लैप साइड की तरफ से छे सोड़ां के फ्रेंट टाइर है MRF कमपनी के और इसके यदि रियर टाइर की बात करें तो तेरा चैठा इसके इसमें रियर टाइर है और पलाटफूम का व्यू भी आप यहाँ इसमें देख सकते हैं और यह सामने आप इसमें जो अभी ट्रेक्टर देखे यह यहाँ पर मिलते हैं अगले वीडियो में